आज का सूसमाचार का पाठ यहुना लिकित सूसमाचार अठारा आध्याय, उनिस बस्ते लेकर चालिस बत्तब महायाज़क द्वारा येशु से पूछताच तब महायाज़क द्वारा येशु से उसके चेलों के विशे में और उसके उपदेश के विशे में पूछताच की येशु ने उसको उत्तर दिया मैंने संसार से फुल कर बाते की मैंने अराजनल्यों और मंदिर में जहां सब यहुदी खटा हुआ करते हैं सदा उपदेश किया और गुप्त में कुछ भी नहीं कहा तू मुझे से क्यों पूछता है सुनने वालों से पूछ की मैंने उनसे क्या कहा देख वे जानते हैं की मैंने क्या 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 कहा जब उसने यह कहा तो प्यादों में से एक ने जो पास खड़ा था येशु को थपड मार कर कहा क्या तू महायाजक को इस प्रकार उत्तर देता है येशु ने उसे उत्तर दिया यदि मैंने बुरा कहा तो उस बुराई की गवाई दे परन्तु यदि भला कहा तो मुझे क्यों मारता है अन्ना ने उसे बांगते हुए काईफा महायाज़क के पास भेज दिया पत्रस का कुन इंकार शामोन पत्रस खड़ा हुआ आग ताप रहा था तब उन्होंने उससे कहा कहीं तो भी उसके चेलों मेंसे तो नहीं है उसने इंकार करके कहा मैं नहीं हूँ महायाज़क के दासों में से एक जो उसके कुटुंग में से था जिसका कान पत्रस ने काट डाला था बोला क्या मैंने तुझे उसके साथ बारी में नहीं देखा था पत्रस फिर इंकार कर गया और तुरंत मूर्दू ने बांग दी पिलातुस के सामने येशु तब वे येशु को काईफा के पास से किले को गए और भोर का समय था परंतु वे आप किले के भीतर नहीं गए ताकि अशुद ना हो परंतु फसे खा सके तब पिलातुस उनके पास बाहर निकल आया और कहा तुम इस मनुश्य पर किस बात का आरोप लगाते हो उन्होंने उसको उत्तर दिया यदि वे को कर्मी ना होता तो हम उसे तेरे हाथ ना सोखते पिलातुस ने उनसे कहा तुम ही मेंसे इसे ले तुम ही से ले जाकर अपनी विवस्ता के अरुसार उसका नियाय करो यहुदियों ने उससे कहा हमें अधिकार नहीं कि किसी का प्राण ले यह इसलिए हुआ कि ये येशो की वह बात पूरी जो उसने ये सकेथ देते हुए कही थी कि उसकी मिर्द्यू कैसे होगी तब पिलातुस फिर किले के भीतर गया येशो को बुला कर उससे पूछा क्या तु यहुदियों का राजा है येशो ने उत्तर दिया क्या तु यह बात अपनी और से कहता है या दूसरों ने मेरे विशे में तुझे से ये कहा है बिलातुस ने उत्तर दिया क्या मैं यहुदि हूँ तेरी ही जाती इस संसार का होता, तो मेरे सेवत लड़ते की मैं योदियों के हाथ ना सोपा जाता, पर अन्तु मेरा राज्य है यहां का नहीं। पिलातुस ने उससे कहा, तो तु राजा है, येशो ने उत्तर दिया, तु कहता है कि मैं राजा हूँ, मैंने इसलिए जनम लिया, और इसलिए संसार में आया हूँ, कि सत्य की गवाई दू, जो कोई सत्य का है, वह मेरा शब्द सुनता है, पिलातुस ने उससे कहा, सत्य क्या है मिर्तु दर्डी की आग गया यह कहकर मैं फिर यहुदियों के पास निकल गया और उनसे कहा मैं तो उसमें कुछ दोश नहीं पाता पर तुम्हारी यह रिती है कि मैं फसे में तुम्हारे लिए एक वैक्ति को छोड़ दू अधे क्या तुम्हारे लिए यहुदियों के इता पनीजें को ठाटा इता में पनीजें कर दोड़ को एता पनीजें पोड़ी